Hello everyone, Kanade International School Washim welcomes you all. Subscribe our channel right now and press the bell icon for more videos.
Hi everyone, today in this video we are going to discuss EVS topic and in EVS we are going to study vegetables. So today we are going to discuss about underground vegetables.
Underground vegetables यानी जो सब्जियां ज़मीन के नीचे मिट्टी के अंदर ग्रो होती है। इसके टाइप्स है onion, potato, carrot, beetroot and radish. ये सब क्या है इसके एग्जाम्पल्स, अंडरग्राउंड वेजिटेबल्स के एग्जाम्पल, क्योंकि ये ज़मीन के नीचे उगते हैं। ठीक है, ये प्लांट का ही एक पार्ट होता है जो मिट्टी के अंदर नीचे ग्रो होता है, जिसे हम खा सकते हैं। इसे हम रूट वेजिटेबल भी कहते हैं, इस क्योंकि ये प्लांट के रूट के जैसे एक्ट करता है और ज़मीन के नीचे बढ़ता है। तो आज हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं potato, P O T A T O, potato. Potato यानी कि आलू। ठीक है, potato is also a underground vegetable, यानी ये ज़मीन के नीचे उगने वाला एक वेजिटेबल है, एक सब्जी है, क्योंकि ये रूट के जैसे ही ज़मीन के नीचे ग्रो होता है। ये देखो ऊपर से इस प्रकार होता है और अंदर से येलो या फिर व्हाइट कलर का होता है। Potato के डिफरेंट डिफरेंट इस प्रकार टाइप्स होते हैं। ये क्या है, ये स्वीट Potato है। ठीक है, स्वीट Potato भी Potato के जैसे ही अंडरग्राउंड वेजिटेबल है, ज़मीन के नीचे उगता है। Potato के प्लांट इस प्रकार होते हैं जिसके बड़े-बड़े लीव्स होते हैं, उसको इस तरह के पर्पल या फिर येलो फ्लावर्स भी आते हैं। पोटैटोज आर बेसिकली ट्यूबर्स, यानी एक प्लांट का पार्ट होता है जो रूट के ऊपर ग्रो होता है, ज़मीन के नीचे अंडरग्राउंड ग्रो होता है। ठीक है, इस तरह से Potato के प्लांट की ग्रोथ होती है, यानी कि जो पोटैटोज है वो इस तरह से रूट के ऊपर नीचे ज़मीन के नीचे ग्रो होते हैं। जो स्वीट Potato होते हैं वो भी इसी प्रकार ज़मीन के नीचे ग्रो होते हैं। Potato से हम बहुत सारी डिशेस बना सकते हैं, जैसे कि आलू चाट जो बहुत ही फेमस है, then Potato टिक्की या फिर इसे हम आलू टिक्की भी कहते हैं। इससे सब्जी भी बनाई जाती है जिसे हम चपाती के साथ खाते हैं। Then आलू का पराठा जिसके अंदर Potato स्टफ होता है वो पराठा भी बनाया जाता है। आलू चिप्स या फिर Potato चिप्स जो बहुत ज़्यादा फेमस है, एंड फ्रेंच फ्राइज़ ये भी बहुत ज़्यादा फेमस है और सबको पसंद है। एंड लास्ट is vada pav, इसके अंदर भी आलू की यानी Potato की स्टफिंग होती है। और ये जो स्वीट Potato होते हैं इसे लोग फास्टिंग डाइट यानी फास्ट के दिन खाते हैं या फिर न्यूट्रिशनल डाइट बोलकर भी इसे खाते हैं। अभी हम देखेंगे Potato के हेल्थ बेनिफिट्स। ठीक है, अगर हमारी त्वचा या स्किन कहीं पे जल जाती है तो बर्न से हमें Potato प्रिवेंट करता है, हमारे ब्रेन फंक्शन को इम्प्रूव करता है, हमें हार्ट डिसीज से भी बचाता है। साथ ही साथ इसमें बहुत सारे विटामिन्स मिनरल्स होते हैं और ये जो स्वीट Potato होता है उसमें इसके अंदर भी बहुत सारे विटामिन्स होते हैं जो हमारे बोन को स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करता है। ठीक है, यहाँ पे और भी कुछ स्वीट Potato के बेनिफिट्स दिए हैं, जैसे कि ये हमारी इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है, हमारी आँखों के लिए अच्छा होता है, स्ट्रेस कम करने में हेल्प करता है, साथ ही साथ हमारे ब्लड में जो शुगर लेवल होता है उसे भी मेंटेन करता है। ठीक है, हमारी आँखों के लिए, हमारी स्किन के लिए, साथ ही साथ हमारे बालों के लिए भी इसके बहुत सारे Potato के बेनिफिट्स है। Then we will study the next underground vegetable that is radish. Radish यानी कि मूली, ये भी रूट वेजिटेबल में आता है क्योंकि ये भी ज़मीन के नीचे ही ग्रो होता है। ठीक है, इस प्रकार ये दिखता है। ज़मीन के नीचे ही ग्रो होने वाला हम वाइट कलर का radish खाते हैं, लेकिन ये भी बहुत सारे टाइप्स में इस प्रकार अलग-अलग वैरायटीज़ में मिलता है। इस प्रकार radish का प्लांट होता है जिसके बड़े-बड़े लीव्स होते हैं जो ऊपर होते हैं ज़मीन के नी और ज़मीन के नीचे क्या होता है, radish. ओके, इस प्रकार हम उसे निकालने के बाद वो दिखेगा आपको। इससे भी हम बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, जैसे कि radish के चिप्स भी बनते हैं, radish से पिकल भी बनता है, पिकल यानी कि अचार। ठीक है, radish का सलाद भी बनाया जाता है कुकुम्बर के साथ। Then radish की इस प्रकार टिक्की या पैटीज भी बनाई जाती है। Radish की इस प्रकार के फ्राइज भी बनाए जाते हैं और radish से इस प्रकार वेजेस भी बनाए जाते हैं जो स्नैक्स के जैसे यूज़ करते हैं। Radish से इस तरह का स्वीट केक भी बनता है। अभी हम बेनिफिट्स देखेंगे radish के। Radish के अंदर भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स, मिनरल्स, विटामिन्स होते हैं जो हमें हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम इम्प्रूव करने में हेल्प करता है, किडनी के कोई डिसीज़ से भी प्रिवेंट करता है, हार्ट डिसीज़ से भी प्रिवेंट करता है। ठीक है, radish के और भी बहुत सारे बेनिफिट्स है, जैसे कि हमारी इम्यूनिटी बढ़ाता है, हमारे बोन्स को स्ट्रॉन्ग करता है, कैंसर से फाइट करने में हेल्प करता है, वेट लूज करने में भी हेल्प करता है, साथ ही साथ हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। Okay, so we have studied today about two underground vegetables, potato and radish. Potato यानी कि आलू, radish यानी कि मूली। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आपको ये वीडियो अच्छे से देखना है और अच्छे से ये वेजिटेबल्स समझने हैं। ठीक है।